नमस्कार दोस्तों, दुनिया में हर कोई चाहता है कि उसके बाल लंबे हो, घने हो, खूबसूरत हो, चमकदार हो। लेकिन आजकल के भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में कुछ गलत खान पान की वजह से, प्रदूषण के कारण हमारे बालों को वह सारी चीज़ें नहीं मिल पाती है जो उन्हें एक्चुअल में चाहिए होता है, जिसके चलते क्या होता है, हमारे बालों की जड़ें कमज़ोर हो जाती है, हमारे बाल असमय पहले ही टूटने लगते हैं, असमय पहले ही सफ़ेद होने लगते हैं। पहले के समय में दोस्तों बहुत बुजुर्ग होने के बाद भी लोगों के सर पर पूरा बाल होते थे और काले भी होते थे। आजकल के समय में कुछ ऐसे लोग आपको मिल जाएंगे जिनके सर के ऊपर बाल होता ही नहीं है, बहुत ही कम उम्र में गंजापन का शिकार हो जाते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग मिल जाएंगे जो बहुत ही छोटी उम्र में उनके बाल सफ़ेद हो जा रहे हैं। दोस्तों कुछ लोग अपने बालों का ध्यान तो रखते हैं, लेकिन मार्केट में मिलने वाले केमिकल वाले चीज़ों का प्रयोग करने लगते हैं, जिससे क्या होता है, उनके बालों की ग्रोथ तो ज़्यादा होती है, ज़्यादा लंबे भी होते हैं, लेकिन उनके बालों की जड़ें कमज़ोर पड़ जाती है और बाद में वही बाल टूटने लगते हैं। बालों की टूटने की सबसे बड़ी वजह यह भी हो सकती है कि या तो आप साबुन का इस्तेमाल ज़्यादा करते होंगे या शैम्पू का इस्तेमाल ज़्यादा करते होंगे। शैम्पू का इस्तेमाल ज़्यादा करने से हमारे बालों की जड़ें कमज़ोर होती है। इसलिए अगर आप शैम्पू लगाना ही चाहते हैं तो आप कुछ हर्बल शैम्पू का इस्तेमाल कीजिए और सप्ताह में सिर्फ और सिर्फ 1 से 2 बार ही शैम्पू का प्रयोग कीजिए। इससे आपके बालों की उम्र ज़्यादा रहेगी, आपके बाल टूटेंगे नहीं। तो दोस्तों अगर आपके बाल टूटते हैं, झड़ते हैं तो बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए। आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसका प्रयोग करके आप अपने बालों को लंबा कर पाएंगे, अपने बालों की जड़ों को मजबूत कर पाएंगे। इससे क्या होगा, आपके बालों की जितनी भी समस्या है, चाहे वो टूटने की हो, झड़ने की हो या फिर असमय सफ़ेद होने की हो, सारी समस्याएं खत्म हो जाएगी। तो मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, इस नुस्खे को बताने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में बने घंटे को भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हमारी आने वाली नए वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों आपको इस रेमेडी में सबसे पहला चीज़ लेना है वह दोस्तों ये नारियल का तेल। भारत हो, नेपाल हो या फिर अफगानिस्तान हो, लगभग में नारियल का तेल हर किसी के घर में बहुत ही आसानी से उपलब्ध हो जाता है। और दोस्तों नारियल के तेल के बारे में ज़्यादा कुछ आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी लोग जानते हैं नारियल का तेल हमारे बालों के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। तो आपको इस रेमेडी को तैयार करने के लिए यहाँ पर लेना होगा 2 चम्मच इसकी मात्रा। इसके बाद दोस्तों इस नुस्खे को तैयार करने के लिए हम अगला चीज़ लेंगे, वह है दोस्तों ये सिकाकाई। दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए। दोस्तों सिकाकाई का पाउडर आजकल आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है, या दोस्तों अगर आपको मार्केट में नहीं मिलता है तो आप इस तरह से ये साबुत सिकाकाई ले सकते हैं और आप इसे पीस करके तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसे पहले से पीस करके यहाँ पर दोस्तों रखा हुआ है। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे इतनी मात्रा में, कम से कम 1 चम्मच की मात्रा में आपको सिकाकाई का पाउडर यहाँ पर डालनी होगी। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर अगला चीज लेंगे, वह है दोस्तों ये बादाम का तेल। दोस्तों इसमें विटामिन ई होता है और बादाम का तेल बड़े ही आसानी से आपको मिल जाता है। और बादाम के तेल में विटामिन ई होने की वजह से यह हमारे बालों को पोषण देता है, हमारे बालों को लंबा करता है, घना करता है। तो आप यहाँ पर 1 चम्मच की मात्रा में डाल लेंगे। इसके बाद दोस्तों इस रेमेडी को बनाने के लिए हम अगला चीज लेंगे, वह है दोस्तों ये कॉफ़ी पाउडर। दोस्तों इसका इस्तेमाल करने से हमारे बालों में चमक आती है, हमारे बालों की जड़ें मजबूत होती है, हमारे बाल लंबे समय तक घने भी रहते हैं। तो आपको इस रेमेडी को बनाने के लिए लेना होगा इतनी मात्रा में। ठीक है दोस्तों, आप इतनी मात्रा में यह डाल लेंगे। वापस से इन सभी चीज़ों को मिला लीजिए। इसका इस्तेमाल करने के तरीका मैं आपको सही से बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। देखिए दोस्तों कितना आसानी से यह रेमेडी मिल गया। इस तरह से मिलाने के बाद आप अपने उंगलियों पर इस तरह से ले लीजिए। उसके बाद आप अपने बालों की जड़ों में इसे इस तरह से वहाँ पर लगाइए और हल्के हल्के वहाँ पर इसे मसाज कीजिए। कम से कम 10 से 15 मिनट तक इस तरह से वहाँ पर मसाज कीजिए। आपको इस तरह से वहाँ पर सर्कुलर मोशन में और इस तरह से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज लगभग में चारों तरफ इस तरह से वहाँ पर मसाज करनी है। इस तरह से मसाज करने के बाद आप क्या कीजिए, आप कम से कम 15 मिनट तक और इसे लगा कर रखिए और उसके बाद आप किसी हर्बल शैम्पू से अपने बालों को धो लीजिए। इसका प्रयोग आपको हफ्ते में सिर्फ 2 बार करना है। अगर दोस्तों ऐसा करते हैं तो आपके बालों की जड़ें मजबूत होती है, आपके बाल लंबे उम्र तक घने रहते हैं, सफ़ेद नहीं होते हैं और यह आपके बालों को भरपूर पोषण देता है।